Radio Khanchi 90.4 FM, हम सबका रेडियो। मैं Dr. Archana kumari_khortha, सहायक प्राध्यापक, जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा विभाग, रांची विश्वविद्यालय, रांची। आज हमिन MA सेमेस्टर 2 CC 203 khortha lok sahitya विषय के अंतर्गत khortha लोक कथा आर ओकर विशेषता के पढ़ब आर जानब। लोक कथा, लोक गाथा आर लोक कहनी, ई तीनों नामे सबले प्रचलित नाम आर लोकप्रिय नाम है लोक कथा। हालांकि ई तीनों नाम लोक साहित्य के एके गो विधा के द्योतक है। लोक कथा माने लोकेक कथा, लोक बटले सुनल कथा, लोक बटले कहल कथा। हजारों बछर से परंपराएं मुँहे मुँह चलल आयल कथा है। लोक कहनी जन्म कखन भेलै, कोन काले भेलै, कोन बेराय भेलै, कोन लिखल, सेटक कोनो ठोस प्रमाण नाय है। हाँ, खाली अनुमान लगवल जाय पारे। मोटा मोटी जे दिन से बोलेक बचकेक सिखला सै दिन से कहनीक जन्म मानल जाय पारे। मकिन ई स्पष्ट है कि मौखिक रूप से ई कथा मानव समाजे विद्यमान रहल है। एखन जे कहनी कहेक आर सुने के परंपरा है सेटाय कोनो बूढ़ा बूढ़ी, आजा आजी, नाना नानी या फिर कोनो बेकार बैठल अजवाइर बेगैत कहनी कह हथ आर सुन हथ नाती नतनी, पोता पोती या फिर आरो गाँवक गिदर बुतरू। कहनी कहेक कोनो बेरा नाय है, कोनो पहर नाय है। मकिन मोटा मोटी देखल जाए तो सांझेक बेरा या फिर रौदारिक दिने अजवाइर बैठल आजा आजी, बूढ़ा बूढ़ी। ऐसे भी बूढ़ा बूढ़ी तो ओइसन कोनो भारी काम नाय रहे है। हाँ, आजी नानी बूढ़ी सब रौदारिक दिने लेदरा पटिया ऐसने हल्लुक काम कर हथ आर बूढ़ा आजा नाना सब खटिया बिन हथ, डोरा बाँट हथ या फिर सूखल जोंडरा निखर हथ। ऐसने हलुक हलुक काम रह हन बूढ़ा बूढ़ी के। वैसने छौआ गिदर सबके पढ़ाई लिखाई आर खेले छोड़ाए कोनो काम नाय रह हन। फुर्सत बेरा बूढ़ा बूढ़ी के घेर के बैठ जात हता गिदर बुतरू आर कोनो कुछो जाने के उत्सुकता बस से कहल हता आजा कहना, आजी कहनी, नानी कहनी। तखन अनसाय के कहल हता, कहनीक दू बहनी, माछीक दू सींग, नाचे बरदा धातिंग तिंग। खत्म कहानी, सिराय गेल कहनी, चला भागा, सिराय गेल कहनी, आपन आपन घर जा। मकिन छौआ गिदर माने वाला हथ, जमजमाई के बैठले रह हथ आर फिन रेघाई लाग हथ आर कही देनी कहनी। तखन बूढ़ा बूढ़ी का करता, जोर जार के कहनी कहे लागला। कोनो कोनो दिनक बात याद करके कहनीक रूपे सियार, भालू, बोन झार, चरई चुनगुन हेन तेन जोड़ जाड़ के कहनी कहे लागला आर शुरू भई गेल कहनी कहे के परंपरा। khortha लोक कथा के आपन कुछ खास विशेषता है जकरा हमिन एक एक कर समझब। पहला, कहनी कहेक विशेष समय आर ठाव। कहनी कहेक सुनेक कोनो समय आर ठाव हवे है। मोटा मोटी सांझ से लई के रात तक कहनी कहल सुनल जाहे। रौदारीक दिने खाटी घोरेक पहर, गरु छगरी चरावे पहर, खरई खरिहान में सुतेक पहर लोक कथा कहल सुनल जाहे। दूसरा है कहनी कहवैया आर सुनवैया। कहनी कहवैया बूढ़ पुरनिया हव हथ। एकर अलावे वैसन लोग हव हथ जे बात बनावे में माहिर रह हथ आर सुने वालिन रह हथ छोट छोट गिदर बुतरू या फिर निर्बुधिया बूढ़ा बूढ़ी। तीसरा है आपन परिवेशक कथा। khortha कहनी आपन परिवेश बेस भावे पावल जाहे, जैसे बोन झार, पहाड़ पर्वत, बाघ भालू, सियार खेरहा, हाथी घोड़ा, बांदर, सांप आरो आरो कहनी विशेष लोकप्रिय है। एकर सामाजिक परिवेश गांव घर, रिश्ता नाता, नार जोर, जाइत परजाइत, छोट बड़, भाई बहिन आरो आरो के कहनी पवाई। चौथा है सामाजिक परिवर्तनक कथा। समाजे परिवर्तन आर समाजे विकास के छाप बेस भावे दिखाई पड़े है khortha लोक कथाएं, जैसे सात भाई बहिन के कहनी, सियार खेरहा के कहनी, बूढ़ा बूढ़ी के कहनी, नाता गोता के कहनी, ठगवा के कहनी, चालाक चोर मंत्री के कहनी, राजा रानी के कहनी, राकस के कहनी, राकस आर ओकर प्राण कोनो चरई में रहेक कहनी, जादू टोनाक कहनी आरो आरो ई सब कहनी समाजे परिवर्तन आर समाजे विकास के कथा कह है। पांचवा है मनोरंजन कथा। khortha कहनी अधिकतर मनोरंजन करे है। मनोरंजन खातिर ही कहनी कहल जाहे। मकिन मनोरंजन के अलावे कहीं ना कहीं भीतरे भीतरे शिक्षा, ज्ञान, बुद्धियो दे दे है। छठा है सरलता। khortha कहनी khortha क्षेत्र लोगेक नियर सोझ आर सरल है। छोट से छोट छुआ भी कोनो कहनी के तुरते समझ जाहत, बुझ जाहत। सातवां है आपन सांस्कृतिक छाप। आपन सांस्कृतिक छाप khortha कहनिए बेस भावे देखल जाय पारे। आपन क्षेत्रक रीति रिवाज, रहन सहन, चाल व्यवहार के बेस पता चले है। आठवां है अश्लीलता के अभाव। khortha कहनिए अश्लीलता के भारी कमी है। हियाँ लोक कहनिए शिष्टता है, शालीनता है, ना कि अश्लीलता। नौवां है भूत प्रेत सहायक रूपे। जे भूत प्रेत के चर्चा khortha कथाएं हवे है ओखिन में मानव के कसट तकलीफ देवेक प्रवृत्ति नाई है। भूत प्रेत आदमी के ऊपरे हावी नाई हवे है। बिचकुन आदमी सब आपन बुद्धि आर ज्ञान के जोरे भूत प्रेत के नौकर धांगर बनाई ले है। जैसे ओते आर तापे भूतेक कहनी। दसवां है स्वाभाविक चित्रण। khortha कहनी वर्णनात्मक शैली में कहल जाहे। सरल शब्दे एकरा सुनावल जाहे। मकिन कभू कभू मुहावरा आर कहावत के प्रयोग भी चले है। अलंकारिक वर्णन तो एकदम नाई हवे है। एकदम स्वाभाविक रूपे सरल शब्दे प्रयोग हेवे है। ग्यारह नंबर में है अलौकिकता कमी। khortha कहनिए भाई भगवान, चमत्कार आर अलौकिकता ढेर कमी पावा है। यदि एक दुगो पवाय भी तो उ मूल कहनी नाय है। khortha क्षेत्रे एकर ढेर कमी पवा है। बारह नंबर में है सुखांत कहनी। khortha क्षेत्रे कहनी मोटा मोटी सुखांत हवे है। अपवाद रूपे एक दुगो कहनी ऐसन है जे दुखांत रूपे पावा है। तेरह नंबर में है khortha लोक कथाएं समसामयिकता नाय पवाए। khortha क्षेत्रे लोक गाथा, लोक कथा और लोक कहनीय समसामयिकता के कमी है, अभाव है। मकिन ये भी सच है कि लोक कथाएं दोसर भाषा कहनियों में समसामयिकता नाय पवाए। ई नियर मनोरंजनक बड़ साधन के रूपे सांस्कृतिक महात्म के कारण आर सामाजिक दशा के कारण लोक कथा आज भी साहित्यिक सबले बड़ लोकप्रिय विधा बनले है। धन्यवाद।